नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel concept ka Khajana में। आइए दोस्तों, आज केमिस्ट्री में Atomic Structure यानी परमाणु संरचना को लेकर के आए हैं। आइए दोस्तों, इनसे संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न की चर्चा करते हैं। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है आपको, फादर ऑफ एटम की उपाधि मिली थी। तो दोस्तों, फादर ऑफ एटम की उपाधि मिला था डाल्टन को। किसको? डाल्टन को। जॉन डाल्टन को फादर ऑफ एटम की उपाधि दिया गया था, यानी कि एटम यानी परमाणु का पिता के उपाधि के नाम से जॉन डाल्टन को जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, कैथोड किरणें हैं। तो दोस्तों, जो कैथोड किरण है वह है आपका ऋण आवेशित, लेकिन यहीं पर पूछ दिया जाए कि एनोड किरण क्या है, तो दोस्तों आंसर होगा धन आवेशित। क्या होगा? धन आवेशित। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों आप कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि कैथोड किरणें हैं तो आंसर दीजिएगा धन आवेशित, और अगर पूछा जाए आपसे कि कैथोड किरण है तो आंसर दीजिएगा ऋण आवेशित। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, जब इलेक्ट्रॉन का प्रहार एंटी कैथोड पर होता है तो, तो दोस्तों जब इलेक्ट्रॉन का प्रहार एंटी कैथोड पर होता है तो एक्स किरण निकलता है। कौन सा किरण? एक्स किरण। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार, एक्स किरणों की तरंग की लंबाई होती है। तो दोस्तों जो एक्स किरण होती है उसकी तरंग की लंबाई होता है दस के पावर माइनस आठ सेंटीमीटर। नेक्स्ट है question number five, question number five है, इनमें से कौन धन आवेशित कण है, यानी कि इनमें से कौन धन आवेशित कण है। तो दोस्तों धन आवेशित कण की बात करें तो आंसर देंगे हम लोग प्रोटॉन को, यानी कि जो प्रोटॉन है वह धन आवेशित होता है, और जो इलेक्ट्रॉन होता है वह ऋण आवेशित होता है, और जो न्यूट्रॉन होता है उस पर किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं होता है, यानी कि उसको बोलेंगे उदासीन। नेक्स्ट है अब क्वेश्चन नंबर छः, कहता है सोडियम, सोडियम और सोडियम का दे दिया है ऊपर परमाणु द्रव्यमान, जो माथे पर दिया हुआ रहता है दोस्तों वह रहता है परमाणु द्रव्यमान। तो पूछता है न्यूट्रॉन की संख्या है, यानी कि आपको दिया गया है सवाल में सोडियम के परमाणु द्रव्यमान, तो सोडियम का परमाणु द्रव्यमान दिया हुआ है आपको तेईस, और सोडियम का परमाणु संख्या होता है ग्यारह।
तो परमाणु द्रव्यमान में से अगर परमाणु संख्या को घटा ले तो जो आंसर हमें प्राप्त होगा वह होगा न्यूट्रॉन की संख्या। यानी कि परमाणु द्रव्यमान में से द्रव्यमान संख्या को घटाएं तो 12 आया और जो 12 निकल के आया है वह हो गया दोस्तों न्यूट्रॉन की संख्या, यानी कि आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों याद रखिएगा, जब भी आपके माथा पर, जब भी किसी एलिमेंट के माथे पर अगर कोई चीज़ दिया हुआ है, इसका मतलब वह है आपका परमाणु द्रव्यमान और नीचे रहता है परमाणु संख्या। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रोटॉन कण है। तो दोस्तों जो प्रोटॉन कण है वह है धन आवेशित, क्योंकि दोस्तों थोड़ा देर पहले ही मैंने आपको बताया था कि प्रोटॉन होता है धनावेशित, इलेक्ट्रॉन होता है ऋणावेशित और जो हमारा न्यूट्रॉन है वह उदासीन होता है, यानी कि उस पर कोई चार्ज नहीं होता है। आइए दोस्तों यहाँ से और सारे प्रश्न भी पूछा जा सकता है, जैसे में प्रोटॉन कण की खोज किसने किया, तो प्रोटॉन को खोज किया था गोल्डस्टीन ने, और इलेक्ट्रॉन की खोज करने वाले व्यक्ति है जे जे थॉम्सन। और अगर पूछा जाएगा कि न्यूट्रॉन की खोज किसने किया तो आंसर दीजिएगा जेम्स चैडविक। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इन सभी को आप नोटबुक पर लिख करके और याद कर जाइएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ, एक परमाणु की त्रिज्या है। दोस्तों परमाणु की जो त्रिज्या होता है वह परमाणु की त्रिज्या होती है दस के पावर माइनस आठ सेंटीमीटर। दस के पावर माइनस आठ सेंटीमीटर परमाणु की त्रिज्या होता है। नेक्स्ट है question number nine. Question number nine कहता है द्रव्यमान संख्या बराबर होता है, यानी कि द्रव्यमान संख्या किन किन को जोड़ने के बाद प्राप्त होता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, अगर आप न्यूट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या को ऐड कर देते हैं तो आपको द्रव्यमान संख्या मालूम हो जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, sorry option number C. Next है दोस्तों क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस दिया गया है आपके पास, परमाणु के नाभिक में रहते हैं। तो दोस्तों परमाणु का जो नाभिक होता है उसके नाभिक में दोस्तों रहता है न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन। याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन नहीं रहता है, न्यूट्रॉन रहता है और प्रोटॉन रहता है परमाणु के नाभिक में।
नेक्स्ट है question number eleven. Question number eleven है, किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। किसी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, इसको पता करने के लिए दोस्तों इस फार्मूले का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि आंसर होगा option number C two N square. Question number बारह है, एम सेल में उपकक्षा होंगे। तो दोस्तों एम जो सेल है उसमें उपकक्षा कौन-कौन होते हैं, तो उसमें होता है एस, पी और डी। क्या होता है? एस, पी और डी, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। लेकिन दोस्तों अगर यहीं पे सवाल आपसे पूछा जाए कि के सेल में कितने उपकक्ष होंगे, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ एस होता है। कौन होता है? एस। अगर के पूछे तो आंसर एस, और अगर पूछा जाए कि एल सेल में उपकक्ष, उपकक्ष कौन-कौन होते हैं, तो उसमें होता है एस और होता है पी, एस होता है और पी। और अगर एम कक्ष में पूछा जाए तो जान ही गए आप कि एस, पी और डी होता है। और एन कक्ष में आपसे पूछा जाए तो आंसर दीजिएगा एस, पी, डी और एफ। तो दोस्तों आप इतना याद रखिएगा, बस इतना ही से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है question number thirteen. Question number thirteen दिया है आपको मैग्नीशियम। क्या दिया है? मैग्नीशियम। और नीचे हमेशा दिया रहता है परमाणु संख्या। मैग्नीशियम का परमाणु संख्या दिया हुआ है बारह। पूछा है कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, तो मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? तो दोस्तों मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा two eight two, two eight two, यानी कि option number B is the right answer. Next है दोस्तों question number fourteen. Question number fourteen दिया हुआ है कार्बन का परमाणु संख्या दिया हुआ है छः और परमाणु द्रव्यमान दिया हुआ है बारह। दूसरा बार दोस्तों कार्बन का परमाणु संख्या है सिक्स और परमाणु द्रव्यमान दे दिया है फोर्टीन। पूछा है आपसे कि यह देख के आप बताइए कि यह समभारिक है कि समस्थानिक है, क्या है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि वे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान हो, परमाणु संख्या, परमाणु संख्या डेट मीन्स नीचे वाला समान हो परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न हो, तो उसको समस्थानिक बोलते हैं, यानी कि आइसोटोप्स बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपका दिया हुआ, इस बार परमाणु द्रव्यमान सेम दिया गया है, जबकि परमाणु संख्या जो है वह दिया गया है आपको भिन्न। तो जब किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान सेम हो, परमाणु द्रव्यमान क्या हो, सेम हो, लेकिन परमाणु संख्या अगर भिन्न हो तो उसको बोलते हैं हम लोग समभारिक, यानी कि आइसोबार्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है प्रोटॉन का आवेश होता है। तो दोस्तों जो प्रोटॉन होता है उसका आवेश होता है प्लस वन इकाई। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन दिया गया है इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है। तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन का जो आवेश होता है वह होता है टू इकाई ऋण आवेश, यानी कि option number A is the right answer. तो याद रखिएगा दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाएगा कि प्रोटॉन का आवेश क्या होता है तो प्लस वन इकाई, और अगर इलेक्ट्रॉन का आवेश पूछा जाए तो माइनस टू इकाई। आइए दोस्तों, यही था Atomic Structure से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिएगा, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जो भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचता रहे। आइए दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।